दोस्तों very good morning to all of you. Target Study IQ के आज के इस शानदार वीडियो में मैं saurabh Gupta आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हाल ही में एक क्वेश्चन बना है कि किसान सूर्योदय योजना को किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है, एक बार फिर से शुरू किया गया है। तो आंसर हो जाएगा, अगर आप रेगुलर मेरे वीडियोस को फॉलो करते हैं आपको पता होगा कि इस योजना को गुजरात राज्य में हाल ही में फिर से शुरू कर दिया गया है। हालांकि इस योजना को पहले भी गुजरात में 2019, 2019 में लॉन्च किया गया था। उसके बाद से हाल ही में इस योजना के एक दूसरे वर्जन को 2021 में लॉन्च कर दिया गया है। तो किसान सूर्योदय योजना का संबंध जो है ये है गुजरात राज्य से। तो इसमें आप देख सकते हैं इस योजना को हाल ही में वर्चुअली प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके तहत किसानों को दिल में, दिन में बिजली उपलब्ध करवाई जाएगी सो that वो अपने खेतों में पानी चला सकें। इस योजना को January 2021 के अंत तक 4000 गांवों में इसको लॉन्च किया जाएगा कवर करते हुए। साथ ही साथ में दोस्तों, अभी पिछले 2-3 दिनों से जितने भी गवर्नमेंट स्कीम वाले जो क्वेश्चंस बन रहे हैं उसी के साथ साथ में मैं आपको उससे रिलेटेड जो गवर्नमेंट की पहले स्कीमें लॉन्च हुई हैं वो भी करवाते जा रहा हूँ। तो मैं आपको ये जो लिस्ट आप देख रहे हैं इस प्रकार की दो लिस्ट मैं आपको हाल ही में करवा चुका हूँ, जिसमें लगभग एग्जाम में पूछे जाने वाली सभी स्कीम्स को कवर कर दिया गया है। अब ये जो बची हुई कुछ स्कीम्स हैं इसको भी इस वीडियो में कवर कर लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में ये पूरा, अ, पूछ लिया जाता है। तो एक योजना है जिसका नाम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। इसको एग्जाम में पूछेगा किस ईयर में लॉन्च किया गया था, आंसर हो जाएगा January 22 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो ministry of women and child development के द्वारा इस योजना को लॉन्च किया गया था। उसके बाद में क्वेश्चन है पंडित दीनदयाल उपाध्याय स-, श्रमेव जयते योजना। तो ये जो योजना है जिसको P D U S J Y के नाम से जानते हैं, इसको 16 अक्टूबर 2014 को ministry of labour and employment के द्वारा लॉन्च किया गया था। उसके बाद में एक योजना है national sports talent search scheme. तो इस योजना को national sports talent search scheme को फरवरी 20 को 2015 में ministry of youth affairs and sports के द्वारा लॉन्च किया गया था। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि भारत की पहली रिपोर्ट, कौन सी रिपोर्ट? लासी रिपोर्ट। इसको आप एग्जाम में आपसे LASI, L A S I, L A S I report से ये क्वेश्चन आएगा कि भारत की पहली longitudinal ageing study in India L A S I wave one report किसके द्वारा लॉन्च की गई है? दोस्तों इस ये, इस रिपोर्ट को हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये जो योजना है इस ये भारत में पहली इस तरीके की एक योजना है जो कि एजिंग पीपल के लिए लॉन्च करी गई है। तो डॉक्टर हर्षवर्धन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनके द्वारा हाल ही में इस रिपोर्ट को लॉन्च किया गया है। अब ये जो रिपोर्ट है दोस्तों, इस रिपोर्ट में भारत का पहला और पूरी दुनिया का सबसे बड़ा एक सर्वे है जिसमें कि बढ़ती हुई जो एज होती है, ये बढ़ती हुई उम्र का आबादी पर क्या असर पड़ेगा, इस चीज़ को लेकर सेंट्रल और स्टेट लेवल पर जो भी नीतियाँ बनाई जाएंगी उनके क्रियान्वयन के लिए इस योजना को, इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। तो यहाँ पर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय सेना के ह्यूमन राइट सेल, मानवाधिकार सेल के पहले अतिरिक्त महानिदेशक यानी कि एडिशनल डायरेक्टर जनरल कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा कि हाल ही में मेजर जनरल गौतम चौहान को, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेजर जनरल गौतम चौहान को ह्यूमन राइट सेल का पहला अतिरिक्त महानिदेशक एडिशनल डायरेक्टर जनरल बना दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको बताया था कि भारतीय सेना में पहले ह्यूमन राइट्स सेल जो है, मानवाधिकार सेल जिसे हम लोग बोलते हैं, ये नहीं हुआ करता था। हाल ही में एक नया डिपार्टमेंट भारतीय सेना में जोड़ा गया है जिसका नाम है ह्यूमन राइट्स सेल, मानवाधिकार सेल, जिसको हाल ही में भारतीय सेना में संलग्न किया गया है। इसकी स्थापना करी गई है, जिसके एडिशनल डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं मेजर जनरल गौतम चौहान। साथ ही साथ में दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि इसी सेल में, इसी सेल का जो, इसी सेल में जो इसका प्रमुख है वो किसे बनाया जाएगा? वो बनाया जाएगा मेजर जनरल श्रेणी का जो अधिकारी होगा, officer of the major general rank, उसको बनाया गया है। आगे चलते हैं। January 2021 में भारत की पहली डबल स्टैक लंबी कंटेनर ट्रेन को किन दो राज्यों के बीच में हाल ही में चलाया गया है? तो दोस्तों हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा एक वर्चुअली एक कार्यक्रम में वर्चुअली इस ट्रेन को लॉन्च किया गया है, जो कि हरियाणा हरियाणा और राजस्थान के बीच में, हरियाणा और राजस्थान के बीच में चलाई जाएगी। डबल स्टैक ट्रेन जो होती है, ये पूरे भारत की पहली डबल स्टैक ट्रेन है। इसमें क्या होता है, आप देख सकते हैं, ये एक नॉर्मल ट्रेन आप देख रहे होंगे, उसके ऊपर भी आपको एक डबल स्टैक, डबल डब्बे वाली ट्रेन जो है आपको दिखेगी। आपको बताना चाहूँगा कुछ इस तरीके से ये होती है, जैसे मान लो ये ट्रेन है, ट्रेन का डब्बा है जो कि आगे जा रहा है, इसी के ऊपर एक और डब्बा रखा होगा, इसको बोलते हैं डबल स्टैक, डबल स्टैक वाली ट्रेनें। हालाँकि अभी तक भारत में डबल स्टैक वाली ट्रेनें नहीं थी, लेकिन हाल ही में January 2021 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने पहली बार पूरे भारत की पहली डबल स्टैक लंबी कंटेनर ट्रेन को हाल ही में हरियाणा और राजस्थान के बीच में लॉन्च कर दिया है। तो इसमें आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी ने वर्चुअली इसको और लॉन्च किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस योजना को वर्चुअली लॉन्च किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी जी का फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं जिन्होंने इसको लॉन्च किया है। साथ ही साथ में इसको हरियाणा, यहाँ पर होगा हरियाणा, इसको हरियाणा के न्यू अटेली स्टेशन से राजस्थान के किशनगंज स्टेशन के बीच में शुरू किया गया है। इस ट्रेन की जो लंबाई है ये है 1.5 किलोमीटर। तो 1.5 किलोमीटर लंबी इस ट्रेन को राजस्थान और हरियाणा के बीच में चलाया गया है। अगर आपसे स्टेशन के नाम पूछे तो हरियाणा के न्यू अटेली स्टेशन से राजस्थान के किशनगंज स्टेशन के बीच में इस डबल स्टैक ट्रेन को लॉन्च किया गया है। इसका एक और फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें आपको सारी जानकारी लिखी है और उस डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन का फोटो भी आपको यहाँ पर दिख रही है। आप देख सकते हैं दो दो कंटेनर एक ही ट्रेन में आपको देखने को मिल रहे हैं। आगे चलते हैं कि हाल ही में चौथे ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल 2021 को भारत के किस राज्य में स्थापित किया जाएगा, मतलब किस राज्य में शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा पिछले वर्ष 2020 में ये इवेंट आयोजित किया जाना था, लेकिन कोरोना वायरस के चलते इसको आयोजित नहीं किया जा सका था। तो ये जो फेस्टिवल है जो कि चौथा ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल है, इसको केरला में शुरू किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि चौथा ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल 2021 जो है इसको केरला में आयोजित किया जाएगा।
कब से कब तक किया जाएगा? 12 मार्च से 19 मार्च 2021 तक इस इवेंट को वहाँ पर आयोजित किया जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं सब कुछ लिखा है कि चौथा ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल जो है ये इक्कीस दो हज़ार इक्कीस में 12 से 19 मार्च 2021 के बीच में आयोजित किया जाएगा। अब चूँकि दोस्तों इसके बारे में डिस्कस हुआ है तो इसी से जुड़े हुए कुछ नोट देख लेते हैं कि हर साल आयुर्वेदा दिवस किस दिन मनाया जाता है। तो हर साल प्रतिवर्ष आयुष मंत्रालय के द्वारा, किसके द्वारा? आयुष मंत्रालय के द्वारा राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस जो है ये धन्वंतरी जयंती यानी कि धनतेरस के दिन मनाया जाता है। यानी कि अगर आपसे कोई पूछे कि आयुर्वेदा दिवस किस दिन मनाया जाता है तो इसका कोई डेट फिक्स नहीं है। ये हर वर्ष जिस दिन धन्वंतरी जयंती, भगवान धन धन्वंतरी की जयंती मनाई जाती है, जिसको धनतेरस के नाम से हम लोग जानते हैं, उसी दिन राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है। इस बेसिस पर आप लोग जरा कमेंट करके बताइए कि वर्ष 2020 का, वर्ष 2020 का राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस किस दिन मनाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये जो भगवान धन्वंतरी हैं, इनको आयुर्वेद के जनक के रूप में भी जाना जाता है, फादर ऑफ द आयुर्वेद. ये अभी हाल ही में एसएससी और एनटीपीसी में भी ये चीज़ पूछी जा चुकी है कि फादर ऑफ आयुर्वेदा के रूप में किसे जाना जाता है, तो आंसर हो जाएगा आयुर्वेद, यानी कि फादर ऑफ आयुर्वेद के रूप में भगवान धन्वंतरी को जाना जाता है। तो ये चीज़ आपको समझकर चलनी है। इसके अलावा दोस्तों इसी से रिलेटेड एक चीज़ कंफ्यूजन ना रहे कि फादर ऑफ वेस्टर्न मेडिसिन या फिर मॉडर्न मेडिसिन किसे बोला जाता है, तो वेस्टर्न मेडिसिन या मॉडर्न मेडिसिन का जो फादर है वो हिप्पोक्रेट्स को बोला जाता है। तो हिप्पोक्रेट्स उसका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन है कि हाल ही में आरबीआई की तरफ से लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला, देखो पहली बार अगर किसी को कोई चीज़ मिलती है तो वो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो आरबीआई की तरफ से लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला अर्बन कोऑपरेटिव बैंक कौन सा है जिसको लाइसेंस मिला है कि अब वो स्मॉल फाइनेंस बैंक में बदल दिया जाएगा। तो बहुत ही शानदार प्रदर्शन करते हुए यहाँ पर इस बैंक ने, जिसका नाम है Shivalik, Shivalik mercantile cooperative bank, तो ये जो शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक है, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इस बैंक को हाल ही में आरबीआई ने स्वीकृति प्रदान कर दी गई है कि जो पहले पूरे भारत का पहला ऐसा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है जिसको एस एफ बी यानी कि स्मॉल फाइनेंस बैंक के तरीके काम करने और एक्सपेंड करने का सहमति मिल गया है। अच्छा, ये जो बैंकों को शौचालय इस तरीके की जो भी सहमति है वो आरबीआई से लेनी पड़ती है, क्योंकि आरबीआई को बैंकों का बैंक यानी कि पूरे इंडिया में जितने भी बैंक काम कर रहे हैं किसी भी कैटेगरी के, उन सबका जो बैंक है, बैंकों का बैंक है वो है RBI, central bank of India जाना जाता है आरबीआई। तो ये जो बैंक है शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक, इसके इस समय एमडी और सीईओ हैं सुबीर कुमार गुप्ता। बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है क्योंकि पूरे भारत का पहला ऐसा बैंक बना है जिसको ऐसी स्वीकृति दी गई है। ये एक कौन से राज्य से बिलोंग करता है? तो ये जो बैंक है ये उत्तर प्रदेश पर आधारित एक बैंक है जिसका मुख्यालय उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में स्थित है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन बना है कि किस देश की क्लेयर पोलोस्क, किस देश की क्लेयर पोलोस्क, तो किस देश की क्लेयर पोलोस्क जो हैं ये टेस्ट मैचों में चौथे अंपायर की भूमिका निभाकर पुरुषों के टेस्ट मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई हैं। तो यहाँ पर भी वही केस है कि पहली बार किसी को कोई चीज़ मिली है तो वो चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी इंग्लैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में, सॉरी ऑस्ट्रेलिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया देश से बिलोंग करने वाली क्लेयर पोलोस्क, जिनका फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ये है क्लेयर पोलोस्क। तो ये हाल ही में पुरुषों के मैचों में, पुरुषों के टेस्ट मैच में चौथे अंपायर की भूमिका निभाने वाली पहली महिला बनी है। इस वजह से ऑस्ट्रेलिया की क्लेयर पोलोस्क को पहली महिला बनी है जो कि चौथे अंपायर की भूमिका निभाई है, वो भी पुरुषों मेंस के टेस्ट क्रिकेट में। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर चूंकि दोस्तों क्रिकेट से संबंध बात हुई तो आईसीसी के बारे में रिवीजन कर लेते हैं। आईसीसी के अध्यक्ष का नाम है ग्रेग बार्कले, आईसीसी के सीईओ का नाम है मनु साहनी और इसका जो मुख्यालय है ये ऑस्ट्रेलिया और भारत में नहीं है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो आप लोग। इसका राइट आंसर हो जाएगा दुबई, यूएई में इसका मुख्यालय स्थित है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में एक पुस्तक लॉन्च करी गई है जिसका नाम है India's 71 year test the journey to triumph in Australia नामक एक पुस्तक का लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है इस पुस्तक के लेखक का नाम है आर कौशिक। आर कौशिक, तो आर कौशिक के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है जो कि ऑस्ट्रेलिया में इंडिया की जो जर्नी है उसको यहाँ पर दर्शाता है।
इस पुस्तक का एक कवर पेज आप देख सकते हैं, India's 71 year test the journey to triumph in Australia. Australia में इंडिया के विजय की गाथा नाम से ये जो पुस्तक है इसको आर कौशिक के द्वारा लिखा गया है और रवि शास्त्री जी के द्वारा ये सपोर्टेड है। तो आप यहाँ पर इसका एक फ़ोटो भी देख सकते हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा, एशिया प्रशांत में गूगल क्लाउड गूगल क्लाउड के नए प्रमुख कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा कि हाल ही में करण बाजवा को, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि करण बाजवा को गूगल क्लाउड नाम से जो आप सर्विसेज यूज करते हैं उसका जो एशिया प्रशांत क्षेत्र है उसके नए प्रमुख के रूप में अपॉइंट किया गया है करण बाजवा को। तो करण बाजवा का फोटो देख सकते हैं जिनको हाल ही में एशिया पैसिफिक क्षेत्र में इस नई पोजीशन के लिए चुना गया है। यहाँ पर दोस्तों गूगल के बारे में समझते हैं। गूगल के सीईओ का नाम है सुंदर पिचाई और इसका जो मुख्यालय है कैलिफोर्निया अमेरिका में स्थित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में January 2021 में deputy chief of army staff D C O A S के नाम से आपसे पूछा जाएगा, डी सी ओ ए एस, तो deputy chief of army staff के रूप में January 2021 में किसे चुना गया है? तो हाल ही में यहाँ पर शांतनु दयाल को, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि शांतनु दयाल को हाल ही में deputy chief of army staff के रूप में चुना गया है। यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं जिनको हाल ही में इस पद के लिए चुना गया है। यहाँ पर शांतनु लेफ्टिनेंट जनरल शांतनु दयाल को नए deputy chief of army staff के रूप में चुना गया है और ये किसकी जगह लेंगे? ये लोग एस एस हसबनी की जगह लेंगे। दोस्तों भारतीय सेना के इस समय अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे इस समय भारतीय सेना के थल सेना अध्यक्ष हैं। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि January 2021 की एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 1901 के बाद आठवां सबसे ज़्यादा गर्म वर्ष कौन सा रहा है? अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.